आप इस हब हरा हो ना निदावा इप आप भाग जो बहुत बहुत भायादर है बड़ा बेबात है और वह हुसे ही उसी ही ने अलम बलंद किया वैसे चाहिए चाहिए तारीख में वहर देखते हैं तारीख में तो यहीं होत एक आदा बंदा भी अगर हो वह जो कि आपको पूरी चाहां को एक सब आप कर ने हैं यह सब आपको यहां कर रहे हैं और वहन कीया है के साथ उस तरह नहीं खड़े जिस तरह दावा करते हैं तो इसका नहीं जानना चाहिए विए लोग अगर नहीं खड़े आक साथ तो यह किसके साथ पढ़े हैं और यह कैसे हम जान पाएंगे तो आप यह कहते हैं कि हाक में वक्त पर अगर दुरूस्त पिंकीद की जाए तो वह कलमा हाद को से लेकिन आप नहीं देखना है कि हाक में वक्त असल में है कौँ कि पहले तो यह तायुन करें ना कि हाक में वक्त कौन है कि कि किसी ने कहा था कि असल हुक्मरान वो है जिन पर आप तंकीद नहीं कर सकते हैं जिनको आप सरे आप जाते-जाते खापे लगा जें दिन राप बैठे-बैठे उनको गालियां देख टीवी चैनलों पर बैठके उ असल हुक्मरान क्योंकर पहले तायुन करें उन पर जाइस तनकीद करें तो कलमा हाफिजी थी एक बात पर यह दो दूसरी बात यह कि हर किसम कर जो इसकिलाफे राए होते हैं हर इसकिलाफे राए को आप कलमा हख नहीं कह सकते पर बैठके तर तो अठारत इसका नहीं कि जो जो जन्ग जादी ती उसके बाद तर सेय्द ने इक वह लिक्ता ना मकाला रिसाल बाब वहावत लिए अब यह एक इसकिलाफे राए था यह अक्तिलाफे राए था तर सेय्द ने बताया था अंग्रेजों को कि भी एक आप करें इनको मुलादमते देए उसलमानों को भी समझाया अभी कि मंग्रीजी कालीम हासित परो अगर तुम ने आगे बढ़ना है इस अग्रेज सब्कार के साथ रहना है तो यह एक तरह का इसक्तलाफ राए जरूर था लेकिन हम उसे उन मालों में कल्मा हक नहीं कह सकती कि कल्मा अधिर राय हर किसम के थाले कि अलब राय का मतलि यह नहीं कि वह आटमाटिकली कल्मा हक्ती होगी है दूसरी इसकी निशानी यह है कि जो सदाकत का जो अलम बलंद करना होता है इसमें और सरकशी और बगावत लेना बड़ा बारीक फर्क होता है यह भी जानना बड़ा जू निशुक्त हुख्ण का मैं निशी कि इसके बाद करूश करना जो है जायुए है इसका बहुत अलमारे कराम में बहुत बहुत पेसे हैं इसकी जायुक्त होक्मारान कौन है और उसकी अदाब किस सब तक जाएंगे इसकी जो मिसाल लेंगे न वह हम लेंगे शायद आपको कि याद हो कि इस्वामी तारीक में फद्रत अली के खिलाब वो जो फार्जियों ने इगनारा लगाया था ना सवाएज़ा के कोई हुकम ने अब जाहिर ये करमा हाथ था इससे कौन इतलाब कर सकते हैं उसका बड़ा शांदार जवाब लिए उन्होंने कहा था कि ये बात जंग हुई हजब ली ने खार्जियों को उसमें चिकस दिये और उस जंग से पहले कि रजब ली ने एक बड़ा शांदार खुत्वा दिया था जिसमें उन्होंने खार्जियों को पहले को दावत दी कि तुम इसे जो ये बगावत खत्म करके यहां पर आना चाहता है वो आ क्लमाय हक नहीं है जी सरकेशी है ये बवावत है ठीकों कि अच्छा इसमें तीसरा जो एक क्रैटीरिया है जो यह है कि कुछ बातें तारीक कर देती है कि क्लमाय हक क्या था मिसाल के तौर पर सबसे बड़ी मिसाल हमारे सामने है तो माव हुसेंटी है कि जब कर बला में तो कि अधानवाद है रसूल को दिन धाड़े कतल कर तो शिकस्त हो गई कि मैं कभी-कभी सोचता हूं कि अगर उस जमाने में कि हमारे अख्बारात और यह मीडिया अगर होता है तो जमाने में अगर कोई अंग्रेजी अख्बार होता है लिए कूफा टाइम्स उसकी अगली दि लिए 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 लिखे जाते हैं शाम को फिर यह एंकर बैठके तो यजीद के हख में कामीलें देते कि यह बड़ा जरूरी था वो फुलाओ कमरान था उसे खिलाब यह बगावत इसी तरह की बात हो नहीं थी ना तो क्या वो कलमा एक होता है यह जो चौदास साल में तारीख में थाबिक कर दिया कि इमाम हुसेन हक्वत थे और यजीर जो था वह बातल पर था किसी तरह कि सुक्राब ने जब जहर का प्याला प्याला तो बजाहर को उसको शिक्रस्ति होगी ने उसके घलाब एक नाम नहां सा मुकदमा चला मुकदमे में हुसे अपना दिफेंस मीं यह वह प्रातूर्ब यूसके चाहिर सा पनेटो इसे ओंग लिख पूरा मिकालमा पालों की नाम से सब्सक्राब और एक और उसका मिकालमा है क्राइटो के नाम से इसमें वह जो डोस्त है बहुत का आया है शो कैता है कि कैसा ने जूल के जो हाकिम है उसे जो नाजमीन हों से मैंने बात कर लिए अपर में निकाल कर ले जाएंगे तो बड़ी चांदार दलीले हैं जो सुकराथ उस मौपने कर वो ग्राइटर को देखा है तो यह एक हिस्टॉरिकल बात सुकराथ ने तैह कर दी कि वो हक पर था और उसका जिनोंने ट्राइल कि कि जो हमारी कारीक है उसमें किस तरह से पता लगेगा कि कौन कल्माय हख पर था और कौन नहीं था ठीक है बॉर इसमें 1971 में एलेक्शन में इसमें जो मिजॉरिटी पार्टी थी उसको हमने अपके हुखमरानी नहीं दिया कुछ लोग थे जो कुछ वक्त यह बात कर रहे थे जाय हूँ थोड़ी थे कि यह आप घलत कर रहे हैं वो लोग हक करदे और यह तारीक में थालिथ या है कि एक प्रक्रीत था मैं अट इसी तरह जो अमरियत ने आई हमारे मुल्क में जब जब आई उसका तो लोगों ने बड़ा फुशी भी मिनाई बड़ा उसकी जनाब शान में किसीती भी पड़े लेकिन आज कोई भी 1956 को 1970 को या 1977 को जिस्टिफाई नहीं करता इवन यह हम कर देख रहे हैं यह जो लोग अमरियत को अब आफिर में यह बात की यह लिखा कैसे जाए है कि आम इसे सबसे पहली बात हुए है कि जो लोग यह काम करना चाहते हैं तो यह सोच लें कि इसकी बड़ी हैवी प्राइस होगी जो आपको अदा करिए करें ने को असान काम नहीं है यह कहना कि मैं हग के साथ हूँ मैं इन मुवालिक में ज्यादा चुकानी पड़ती हैं जहां पर इधार राई की परबल्दियों होती हैं वह प्रफासिस्ट टेंटिंशी होती है तुछ नंद नंगों फोजोग हैं आप दूसरा लिखने के लिए ज़रोरी है कि आप खुद आपके दामन तर पर को दाव को जा आपकी अखलाकी जो जो प्रूत है ना वह बहुत जादा उने चाहिए ताकि जब भी आपकर कोई मुली उठे तो इस वज़ा से यह काउं करता है यह तो इस वज़ा से लिक रहा है तो प्लाव फंडिंग इसको आ से तो फिर आपका दामन इतना बेदाग हो कि उसके को सवाल है वे शुकाने बजिते हो है यह बात नहीं है कि जब आप यह aज लिक लिए मौशेरे में बहुत कम लोग है दो यह काम चांगे अब उन पर ना जाए जो रुजाना करते हैं जहांब मैं तो पिझ देर प्स्तर नहीं दरता मैं तो हज़ीज लिख देता हूं वह अ तो आपने वो बात की है वो एक इसक्रिक नहीं देखते थे कि हम इंकलाब लाना चाहते हैं लेकि पुलीस वाले मारते बहुत है पुझा करें यही तो प्राइज है जो आपने पे करनी है ज्यादत अकर आपको मिल जानी है ज्यादत ही तो नहीं होती पुल लेंगे तो मीडिया चलाता नहीं है मेडिया को अजादी चलाने के लिए आपने बोलेंगे इसके लिए इमत प्रादा करनी पड़ेगी लिएंग निनकों को असाल काम को दूशे कि दरना भी पड़ेगा उसमें देखें मैं मैं तो इस चीज का कारण हो के चुंके बैसिकली नॉन वाइलेट जो जो स्रगल होती है उसका तारीख में बड़ा मुताम है और हमारे हाँ जो इसकी विसाल है नॉन वाइलेटी का देजन की भी है और महात्मा गांधी दोनों ने नॉन वाइलेट श्रगल की और महात्मा गांधी ने तो आपको शायद हो जो जो एक मार्स किया था सौल्ट मार्स को कहते हैं उन्हों ने क्या इसको कानून था ना कि एंग्रेज ने एक तुदूर सा कानून मना हुआ था कि जी वो जो तो कि कोई उठागर बेज नी सकता इस्तमाल नी करता तो इसके पर लॉक्ट तो आप उनका जरा नी विजन देखें कि उस बंदे ने उस मार्स का इलाल किया और सेंक्रों मील तक वो मार्स करता गया उसके साथ लोग मिलते गए मिलते गए और जब वो साहले समंदर पे कि कितनी चांदार निसाल थी और पूरी वेस्टर मीडिया में उसकी कबरेज होई और लोगों ने सोचा कि यह क्या निरेजने कानून मना है रहा कि हुन्दमक नी उफा सकता है इस तो स्टूपिड कितना एक जबरदस्त एक स्ट्रटेगी थी उस सब्सकार को हिलाने कि उस लेकिन अगें यह इसाल काम नहीं होते हैं इसके लिए बड़े आपको स्ट्रगल करनी पड़ती है और इसकी बड़ी कीमत एक चुकानी पड़ती है थैंक्यू वेरी मच्छ आपना बहुत अच्छी लिए